Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से आप अपने बालों की ग्रोथ कैसे स्पीड से बढ़ा सकते हो, साथ साथ में आप अपने बालों को शाइनिंग और मजबूत कैसे कर सकते हो वो बताऊंगी। तो अगर आपके डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो वो प्रॉब्लम ख़त्म होने वाली है, साथ साथ में अगर आपके बाल झड़ते हैं तो वो प्रॉब्लम भी ख़त्म होने वाली है। तो ये रेमेडी बहुत ही आसान तरीके से बनेगी और आप इसको स्टोर करके रख सकते हो। ये तीन से चार महीने के लिए बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। तो नॉर्मली मैं आपको एक तेल की ऐसी रेसिपी बताऊँगी जिसको अगर आपने यूज़ कर लिया ना तेलों को बालों में, तो आपकी जितने भी गंजेपन की प्रॉब्लम है ख़त्म होगी, साथ साथ में हेयर फॉल की, डैंड्रफ की और हेयर लॉस की प्रॉब्लम हो रही है ना तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो आप ये देख सकते हो मैंने प्याज ले रखा है और लाल प्याज आपको पता है कि बहुत ही अच्छा होता है हमारे बॉडी के लिए वैसे, और बालों के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले लाल प्याज ले लेना है और फिर जो इसका ऊपर वाला छिलका है ना उसको हटा लेंगे। तो इनके ऊपर वाले छिलके को हटा लेना इस तरीके से। बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से ये रेमेडी बनके तैयार होती है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैंने दो प्याज ले रखे थे और इस रेमेडी को आप बनाओगे ना तो बहुत ही आसान तरीके से बन के भी तैयार हो जाएगी। तो आपको ऐसे कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि कैसे बनेगी ये, बिल्कुल पाँच से चार मिनट में बन के तैयार हो जाती है ये। तो जो आप आपने इस तरीके से प्याज ले लिया है ना, उनको अब इस तरीके से आपको काट लेना है। और आपको इस चीज़ का ध्यान रखना कि जो आप प्याज लो ना वो बिल्कुल लाल होना चाहिए। मतलब एक दो टाइप के प्याज आते हैं मार्केट में, एक तो थोड़ा वाइट वाला आता है जो मीठा प्याज रहता है थोड़ा सा, और एक आता है थोड़ा तीखा, और ये इस तरीके से लाल। तीखा मैं इसलिए बोल रही हूँ थोड़ा सा कड़वा रहता है इसका टेस्ट, तो वही कड़वे वाला टेस्ट वाला आपको प्याज लेना है क्योंकि ये बालों में ज़्यादा अच्छा काम करता है। तो दो प्याज मैंने ले लिए थे, दो प्याज के लगभग आप देख सकते हो। तो इस तरीके से आपको प्याज काट लेना है। और प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी ना उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। तो इस तरीके से जो मैंने प्याज ले लिया ना उसको इस तरीके से आपको काट लेना। बारीक मैंने नहीं काटा है, बारीक आपको भी काटने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई नीड नहीं है। इस तरीके से थोड़े मोटे मोटे पीसेस में काटेंगे। और मैं आपको प्याज की एक ऐसी चीज़ बताती हूँ कि प्याज बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, ये वेट लॉस भी करता है और साथ साथ में ये आपके बाल भी बढ़ाता है। अगर आपके सामने से फोरहेड से अगर आपके बाल नहीं है तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। प्याज के रस को बहुत ही आसान तरीके से ये रीग्रोथ करवाता है बालों की। और प्लीज़ अभी तक जिन्होंने वीडियो को ट्राई नहीं किया वो ट्राई भी कर लेना। और जिन्होंने कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके नहीं बताया कि वीडियो कैसे लगे, वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं मुझे। तो इस तरीके से अब आपको लौंग ले लेनी है। तो लौंग सोच रहे हो लौंग क्या काम करती है, तो लौंग आपके बालों को थिक बनाती है। थिक मतलब ये थोड़ा मोटा बनाती है बालों को। अगर आपके पतले बालों की टेंशन है हर को है ना, तो आप इसको ट्राई कर सकते हो, बहुत ही आसान तरीके। तो अब ना इस तरीके से लौंग ले लेंगे और प्याज ले लेंगे, दोनों ही चीज़ें आपके बालों में बहुत ही अच्छा काम करेगी। और साथ साथ में आपको कोई भी सीरम लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी ऐसी ऊट पटांग चीज़ें लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस रेमेडी को ट्राई कर रहे हो तो आपको सही में बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। क्योंकि क्या होता है ना, हमारे को बालों में प्रॉब्लम होती है ना तो बहुत सारे लोग बाग सजेशन हमारे को देते हैं और हम यूज़ भी कर लेते हैं। तो आपको ये नहीं कि आप इसको भी यूज़ कर रहे हो उसको भी यूज़ करो, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको अगर एक बार ट्राई करोगे तो आपको खुद को अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। कोई इसमें एलर्जी नहीं होगी, कोई मतलब मैंने नेचुरली बनाया, आपको खुद दिख रहा होगा, तो नेचुरली होममेड चीज़ों से तो कोई एलर्जी होती भी नहीं है। तो आप इसको एक बार ट्राई कीजिएगा एक डेढ़ महीना, फिर आपको खुद को अपने आप ही रिजल्ट देखने को मिलेंगे। पहले अटेम्प्ट में ट्राई करोगे तो बहुत ही अच्छा बालों को थिकनेस मिलेगी, साथ साथ में बालों की शाइनिंग रिस्टोर होगी। तो इस तरीके से देख सकते हो, मैंने इस तरीके से थोड़ा डब्बा ले लिया, तो डब्बे में मैं स्टोर करके रखने वाली हूँ। सबसे पहले तो प्याज़ों को डाल देंगे और जिनको भी मतलब प्याज से एलर्जी है प्याज से, मतलब एलर्जी तो किसी को होती नहीं है, बट बदबू आती है ना आपको, प्याज की स्मेल आती है, तो आप ना इसमें थोड़ा सा एसेंस डाल सकते हो किसी भी फ्लेवर का, ताकि वो खुशबू ना जो स्मेल है वो खुशबू में बदल सके। और अब इसमें डाल देंगे पंद्रह से बीस लौंग। मैंने आपको बोला था ना कि मैं पूरी लौंगें नहीं डाल रही हूँ, थोड़ी लौंगें डालूंगी। और इस तरीके से अगर आप वाइट पार्टिकल निकालोगे तो बहुत ही अच्छी बात है, पर मैंने ना कुछ कुछ के निकाल रखे थे, कुछ कुछ के नहीं निकाल रखे इस तरीके से। तो ये बालों में लगेगा तो बहुत ही अच्छा आपका मसाज का काम करेगा ये। तो अब इसमें ना सरसों का तेल डाल देंगे। जो सरसों का तेल है ना वो गाँव का है मेरे, मतलब ये बिल्कुल प्योर सरसों का तेल है, तो आपको प्योर ही लेना है। ये नहीं कि आपने मार्केट वाला कोई लिया तो फिर हमारी होममेड रेमेडी बनाने का मतलब ही क्या होगा अगर आप मार्केट का तेल लोगे तो। इसीलिए आपको ना सरसों का तो बिल्कुल देसी तेल ही लेना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और अगर नहीं हो आपके पास तो कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट वाला ले लेना, पर मार्केट वाला भी बिल्कुल प्योर होना चाहिए। तो अब इसको ना डब्बे को अच्छी तरीके से हम पैक करके रख देंगे और इसको आपको धूप में रख देना है तीन दिनों के लिए। तीन दिनों के लिए मैं इसलिए बोल रही हूँ, अब ये नहीं कि प्लास्टिक का डब्बा और आप इसको धूप में रख दो, मतलब ये प्लास्टिक फिर अंदर से बर्न हो जाएगी, जलने लग जाएगी। आपको इसको मतलब ऐसे धूप में रखना है, कोई भी रूम टेम्परेचर में रख सकते हो। धूप में रखोगे ना तो ये जो प्याज है ना वो गल जाएंगे और सॉफ्ट हो जाएंगे और इसका जितना भी कस है ना प्याज का वो इस तेल में आ जाएगा। तो इसीलिए आपको ना दो तीन दिन के लिए इसको रखना है। ये नहीं कि आपने जैसे ही प्याज डाला, जैसे ही लौंग डाली तेल में, आपने लगाना शुरू कर दिया अपने सर पे, ऐसा आपको कोई फ़ायदा मिलेगा ही नहीं उस चीज़ का, जब तक प्याज का कस नहीं जाएगा तब तक। तो इस तरीके से सभी चीज़ें मैंने आप देख सकते हो दो तीन दिन के लिए रख देना इस तरीके से मेरे को। और फिर आपको मसाज करनी है, थोड़ा सा तेल आपको तीन चार दिन रखने के बाद ये खुद प्याज सॉफ्ट हो जाएंगे और गलने लग जाएंगे। तो इसको ना आपको छान लेना था इस तेल को, फिर आपको छान लेना है और छानने के बाद आपको फिर से इसी डब्बे में पैक करके रख देना है। इसमें बिल्कुल भी आप देख सकते हो इसको एक डेढ़ दिन हो चुका है अभी तो, पर तीन दिन नहीं हुए, तीन चार दिन नहीं हुए, जब तक ये प्याज गलेंगे नहीं इसको मैं यूज़ नहीं करने वाली हूँ। तो आपको इस तरीके से गल जाए ना तीन चार दिन के बाद, तो इस तरीके से छान लेना है। और जितना भी मतलब ये प्याज व्याज है ना, लौंग वोंग है, अगर आप मसाज करोगे ना नॉर्मली इसको लगा के भी तो आपके बालों में लौंग फंस जाएगी और फिर आप परेशान होते रहोगे। इसीलिए आपको पहले छान लेना है। तो ये प्याज आप देख सकते हो एक दिन में तो इतने गल चुके हैं, बट ये ज़्यादा नहीं गले हैं, मैं आपको अभी बता रही हूँ, मैं आपको वीडियो दिखाने के लिए ये सब बता रही हूँ। बट आपको चार दिनों के लिए रखना है प्याज को धूप में। और फिर आपको इसको ना इस तरीके से डब्बे में दोबारा पैक कर देना है। और दोबारा पैक करने के बाद थोड़ा-थोड़ा तेल आपको लेना है। हफ्ते में जब भी आप सर धोना उससे तीन चार घंटे पहले आपको तेल की मसाज कर लेनी है। और फिर आप अपने बालों में रिस्टोरिंग देखना, शाइनिंग, ग्रोथ, सब चीज़ें आपके बालों में बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो जाएंगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आप मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you.